Hello guys welcome to Charapona Charapona में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो I hope दोस्तों कि आज की वीडियो की टाइटल और थंबनेल देख के आप लोगों को पता चल चुका होगा कि आज की वीडियो किस रिगार्डिंग होने वाले है। जी हाँ आज की वीडियो में मैं एक ऐसा खुलासा आप लोगों के सामने रखूँगा जिसके लिए आप इतना दिन से बेताब थे। यानी हमारी, आपकी, हम सब किसी की भाई Sushant Singh Rajput और इनके साथ क्या हुआ है, ये तो इसके ऊपर तो इन्वेस्टिगेशन सब किसी का चल रहा है अलोंग विद Charapona पर किसने किया है, ये लेके बहुत सारा बवाल है, बहुत सारा क्वेश्चंस है। पर आज मैं एक ऐसा कंफर्मेशन आप लोगों को दूँगा जो कंफर्मेशन सुन के शायद आप लोगों की कान पे आप विश्वास नहीं कर पाएँगे कि इससे बड़ी कंफर्मेशन और कुछ हो ही नहीं सकता कि मैं आज किसके बारे में बात करने जा रहा हूं, यानी Sushant Singh Rajput की केस में और दिशा सालियान की केस में मेन इन्वॉल्वमेंट अगर है तो वो है आदित्य ठाकरे का। और मैं ये बात ऐसे ही नहीं कह रहा हूं, मैं ये बात किसकी बेस पर कह रहा हूं, क्योंकि आदित्य ठाकरे जो है वो डेफिनेटली ये तो मानना ही होगा कि ये जो व्यक्ति हमारे सामने है ये एक बेहद पावरफुल व्यक्ति है। हो सकता है कि हम वीडियो के चलते Sushant Singh Rajput की केस के चलते इनका नाम लेते हैं, पर डेफिनेटली एक बहुत ही पावरफुल व्यक्ति है, एक सीएम की बेटा। तो उसके बारे में हम जब बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली इसके ऊपर तो कुछ ना कुछ सबूत तो मुझे पेश करना ही है कि मैं कैसे कहा। तो मैं ऐसे कहा कि आदित्य ठाकरे का नाम फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया है कि Sushant Singh Rajput की केस में और दिशा सालियन की केस में, दोनों केस में ही आदित्य ठाकरे का नाम कैसे लिया गया है, जो कि पूर्व मुख्यमंत्री महाराष्ट्र की उनकी बेटा भी शामिल है और जो कि सुप्रीम कोर्ट में डॉक्यूमेंटेड भी है। मतलब आदित्य ठाकरे का नाम सुप्रीम कोर्ट में ये डॉक्यूमेंटेड है और ये मेंशन भी किया है सुप्रीम कोर्ट के तरफ से कि दिशा सालियन की केस में और Sushant Singh Rajput की केस में आदित्य ठाकरे का नाम सुप्रीम कोर्ट के तरफ से डॉक्यूमेंट किया जा रहा है। मतलब आप सोच के देख सकते हैं। और दोस्तों ये जो सुप्रीम कोर्ट है ये कोई छोटा मोटा कोर्ट नहीं, ये हमारी इंडिया की सर्वोच्च न्यायालय है। तो इस जगह पे, यहाँ पे अगर आदित्य ठाकरे का नाम अगर रजिस्टर है, अगर डॉक्यूमेंटेड है, अगर मेंशन्ड है, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ सोच समझ के ही इसका नाम मेंशन किया होगा। और साथ ही साथ जो भी मैं कह रहा हूं ये एक्चुअली मेरा बात नहीं है, ये है नारायण राणे की बेटा नितेश राणे का कहना है कि सबके सब यानी आदित्य ठाकरे का नाम, उनका नाम जो डॉक्यूमेंटेड है सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट के तरफ से उनका नाम मेंशन किया गया है, ये नितेश राणे के तरफ से एक स्टेटमेंट पे हमारे सामने कहा गया है। और डेफिनेटली जब एक पॉलिटिकल पर्सन की तरफ से इतना बड़ा डिस्क्लोजमेंट दिया जा रहा है तो वो तो गलत हो ही नहीं सकता, क्योंकि एक व्यक्ति जो कि मैंने अभी अभी कहा कि महाराष्ट्र सरकार की यानी पूर्व महाराष्ट्र सरकार की एक लौता बेटा, डेफिनेटली इसके नाम पे कोई ऐसे ही कुछ अफवाहें नहीं लेके आ सकता। तो अगर नितेश राणे की तरफ से कुछ कहा गया है तो वो सोची समझी ही स्टेटमेंट है, और उनका जो स्टेटमेंट है एक बार आप वो भी देख लीजिए।
पहले दिन से बोल रहे हैं कि ये सुशांत सिंह और दिशा सालियान के केस में जिस मंत्री का इन्वॉल्वमेंट है, जिस बारे में बिहार पुलिस ने भी रिपोर्ट तैयार की है, उनका नाम आदित्य ठाकरे का नाम बिहार पुलिस ने भी लिया था, सुप्रीम कोर्ट में भी इस बारे में मेंशन हुआ था कि तभी के चीफ मिनिस्टर का बेटा उस केस में इन्वॉल्व है। सुप्रीम कोर्ट में भी इस बारे में मेंशन हुआ था कि तभी के चीफ मिनिस्टर का बेटा उस केस में इन्वॉल्व है। ये सुप्रीम कोर्ट का डॉक्यूमेंट है, ये सुप्रीम कोर्ट का डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंटेड है ये।
तो आप लोगों ने देख लिया कि आदित्य ठाकरे के ऊपर आदित्य ठाकरे का नाम जब सुप्रीम कोर्ट में मेंशन है तो मतलब सुप्रीम कोर्ट के तरफ से भी शायद यही ऑर्डर दिया गया है, यही दिमाग में रख के काम किया जा रहा है कि आदित्य ठाकरे को भी पूछताछ किया जाए और आदित्य ठाकरे को भी इस केस से अलग ना किया जाए। मतलब डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो बातें हैं, यानी जो कि शायद अभी तक हम लोगों के सामने ना आ रहा हो, पर ये जो फेस आप देख रहे हैं, इतनी मासूम सी फेस, ये फेस का नाम यानी इस व्यक्ति का नाम जब सुप्रीम कोर्ट पे पेश हुआ है तो मैं फिर से दोहरा रहा हूं, कुछ ना कुछ तो घटना लिंक अप है इन दोनों की केस के साथ, यानी सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियन, इन दोनों की केस के साथ उस व्यक्ति का नाम भी डेफिनेटली कहीं ना कहीं तरफ से लिंक अप होगा। अब सब कुछ जांच में ही पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या उनका कोई हाथ था या फिर उनका कोई पैर था या फिर क्या था। सब कुछ अगर प्रॉपर जांच होगा तो ही हम जान पाएंगे, क्योंकि दिशा सालियन की जो न्यूज है, इस न्यूज के बारे में तो आप लोगों ने सुना ही था कि 21 दिसंबर 2022 को महाराष्ट्र सरकार ने एसआईटी जांच का आदेश दिया है। एसआईटी मतलब स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, तो एसआईटी जांच का आदेश दिया गया है। और ये जो शिंदे सरकार है, जो कि अभी फिलहाल महाराष्ट्र की आ, वर्तमान जो सीएम है, तो वर्तमान सीएम तो डेफिनेटली चाहेगा कि जो भी हुआ था, यानी पिछला जो भी केस हुआ था, सब किसी का जांच किया जाए जिसमें इनको लगता है कि ये वाली जो सरकार था, यानी शिवसेना वाली जो सरकार था, वो ये लोग जो भी काम को अधूरा छोड़ के गया है, ऐसा अगर कोई भी काम हो जो काम इन लोगों से सही से नहीं हुआ है, तो वो हम उम्मीद रखते हैं, सुशांत सिंह राजपूत की फैमिली उम्मीद रखते हैं, और शिंदे साहब खुद ही कहा है कि हम वो पूरी काम जो है वो पूरी काम हम करेंगे, यानी जो भी इन लोगों को, इन लोगों के हाथ से हुआ है, जो भी उल्टा सीधा काम हुआ है, सब कुछ होगा। मतलब अभी आपका और मेरा क्या लेना देना है, मुझे और आपको कुछ नहीं चाहिए, बस सिर्फ और सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत के केस में सुशांत भाई को इंसाफ मिल जाए बस। और साथ ही साथ दिशा सालियन को भी मतलब हम लोगों की यही तो मांग है। इसके बाद अगर इन लोगों ने कोई घोटाला किया हो, कुछ भी करे, वो बाहर में जाए, पर हम लोगों को बस हम लोगों का जो मकसद है वो कंप्लीट होना चाहिए। साथ ही साथ मैं आप लोगों को और एक खुशखबरी दे देता हूं कि शिंदे साहब ने यह भी कहा है कि पालघर में जो साधु का हत्या हुआ था, शायद आप लोगों को याद होगा, तो पालघर की साधु का जो हत्या हुआ था, पीट के जो मारा गया था, उसका भी जांच होगा, उसका भी एकदम पूरा जो सत्य है वो निकलना ही पड़ेगा, वो निकल के ही रखेंगे ये। मतलब इससे साफ साफ पता चलता है यार कि हमें डेफिनेटली कुछ पॉजिटिव देखने के लिए मिलेगा। यानी हम जितना भी कहे कि और कुछ नहीं हो सकता, इस केस में बहुत बड़े बड़े नाम शामिल है, तो बड़े बड़े या फिर छोटे छोटे नाम कुछ नहीं होता, क्योंकि जब सीएम जब चाह रहा है कि होगा मतलब होगा ही, अब कितना बड़ा नाम कुछ भी हो जाए सीएम के सामने पूरा नाम छोटा ही पड़ जाएगा। क्योंकि ये डेफिनेटली ये बात मैं नहीं कहूंगा कि सीएम के किस एंगल से जांच करें या फिर सीएम का, इस सीएम का आ, जो ओपिनियन है वो कैसा है, क्योंकि इसके ऊपर थोड़ा सा रिलीजन टाइप आ जाएगा, तो इसके रिलेटेड मैं बात नहीं करूंगा। पर इनका थोड़ा सा रिलीजन को प्रति, रिलीजन को लेके थोड़ा सा लगाव है, यानी हिंदुत्व को लेके थोड़ा सा लगाव है, और जिसके कारण अगर ऐसा कोई कांड पिछले टाइम पे हुआ है जो कि हमारी हिंदू कम्युनिटी को टारगेट करता है या फिर ऐसा कुछ भी हुआ है, तो सब किसी का जांच होगा। और साथ ही साथ जब नितेश राणे के तरफ से सुप्रीम कोर्ट का ये जो बात है, ये बात हम लोगों के सामने रखा गया, मतलब आदित्य ठाकरे का नाम सुप्रीम कोर्ट में डॉक्यूमेंटेड है, मतलब कुछ ना कुछ तो होने ही वाला है। मतलब कोई, मुझे लगता है कि कोई छूटेगा नहीं, शायद कुछ दिन देर हो जाए सही पे ही, बहुत देर हो ही रहा है बेसिकली, पर शायद और भी कुछ दिन टाइम लगे, पर कोई भी छूट नहीं पाएगा अल्टीमेटली। यानी अगर आदित्य ठाकरे या फिर Sushant Singh Rajput की केस में या फिर दिशा सालियन की केस में आदित्य ठाकरे के साथ साथ अगर और भी कई बड़े बड़े नाम अगर शामिल है, अगर वो लोग भी सोच रहे हैं कि हम लोग कैसे भी हो निकल जाएंगे इस केस से, पर मुझे लगता है कि और हो नहीं सकता, बहुत देर हो गया है। बस अब थोड़ा सा समय का इंतजार, और अब समय ही बताएगा कि कौन दोषी है कौन निर्दोष है। पर सुप्रीम कोर्ट की जांच, सीबीआई की जांच और साथ ही साथ अभी का जो सरकार है, सरकार की मदद, सब कुछ मिलाते हुए जो सच है वो सच बाहर आना ही है। उम्मीद रखते हैं कि बहुत जल्द हम हमारी भाई बहन इन दोनों को ही डेफिनेटली उन लोगों की हक यानी 302 डिलीवर कर पाएंगे। तो बस दोस्तों, इसके रिलेटेड अगर आप लोगों का कुछ भी कहना है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन पर कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप लोगों को लगा कि हाँ आज की वीडियो की जानकारी एकदम धांसू है, पूरा दमदार है, इन व्यक्ति का, ये महाशय का पोल खुलने वाला है सुप्रीम कोर्ट के सामने बहुत जल्द, इसके रिलेटेड अगर आप हैप्पी हो तो डेफिनेटली आपका एक्सप्रेशन जाहिर करिएगा कमेंट सेक्शन पर। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे मेरा नेक्स्ट किसी वीडियो पे। टिल then सबको ही खुश रहिएगा, बढ़िया रहिएगा, टाटा।